नमस्कार दोस्तो आपने के बार नोटिस किया होगा कि आपके शरीर में के जगा अचानक से नील के निशान जम जाते हैं जहां कोई चोड ना लगी हो के बार तो नील के निशान महीनों तक जमे रहते हैं और सबसे जरूरी सवाल क्या आपके शरीर में हर वक्त नील के निशान पड़े रहते हैं वैसे तो ये नील के निशान चोट लगने की वज़ा से ही नजर आते हैं अगर बिना चोट लगे, शरीर में नील जमने के निशान दिखाई देने लगे, तो ये चिंता की बात है, अगे जानते हैं इस बारे में शरीर में कब और कैसे नील के निशान जमते हैं और क्या इसके पिछे फज़ा होती है क्यों पढ़ते हैं नील के निशान, तवचा पर चोट लगने के बार दरक्त दमणियों को नुकसान पहुंचने से नील जम जाता है, इस तरह की चोट से खून रिष्टा है और आसपास की कोशिकाओं में फैल जाता है, जिससे की नील जैसा निशान पढ़ जाता है, चोट ल वजा नील जमने के कारण, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर करें, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही मतवपूर्ण वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहेंगे, बुड़ापा आना अक्सर आपने अपने गर में बड़े बुड़े लोगों के शरीर में नील जमने की स्टेथी को देखा होगा, बुज़ूर्ग लोगों के हाथों के पीछे नील जमना एक समन्ने बात है, शरीर में दिखने वाले ये नील के निशान लाल रंग से शुरू होकर परपल और ग ज़ादा एक्सरसाइज, शरीर में नील जमने का एक कारण ये भी है कि ये आप एक्सरसाइज भी ज़ादा करते हैं, जो लोग ज़रूरत से ज़ादा एक्सरसाइज करते हैं जैसे वजन उठाना, कई बार खुद को चोटल भी कर देते हैं, जिसके वज़ा से नील के निश जम जाते हैं. विटामिन और मिनर curling की कमी कुछ विटामिन और मिनरल प्लड क्लोटिंग और जख्मा को बरने में खास बुमीकह निबाते हैं. इनकी कमी होने से नील के निशान पड़े दिखाई दे सकते हैं. विटामिन K ये खौन को जमने में मदद करता है और इस विटामिन की कमी से समान्य रक्ट जमने की प्रक्रिया पर प्रभाव पढ़ता है विटामिन C, कोलोजन और अन्य गटक जो तवजा और रक्त दमनियों में अंधरूनी चोट लगने से बचाव करते हैं इसलिए विटामिन C की कमी से नील के निशान पढ़ सकते हैं और चोट ठीक होने में अधिक समय भी लग सकता है मिनरल, जिंक और आइरन जैसे मिनरल्स चोट को सही करने के लिए अवश्चक मिनरल्स होते हैं आइरन की कमी से एनेमिया भी हो जाता है जिसे नील पढ़ने का एक बड़ा कारण भी माना जाता है वान बिलीब्रांड डिजीज एक ऐसी अवस्ता है जिसके होने पर शरीर में अत्याधिक रक्तसराव होने लगता है वान बिलीब्रांड नामक प्रोटीन के स्तर में रक्त्ब की कमी के कारण ये बिमारी होती है ऐसे में चोट लगने के बाद बहुत अधिक खून बैखने लगता है इस समस्य से पीडित व्यक्ति को छोटी सी चोट के बाद भी अक्सर शरीर में बड़े बड़े नील के निशान दिखाई देने लगते हैं कैंसर और कीमोथेरपी अगर आपकी केमोथेरपी हो रही है और उसके वज़े से आपका ब्लड ब्लेट लेट्स चार लाग से नीची आ गया है तो आपके शरीर में बार बार इस तरह के नील के निशान दिख सकते हैं दवाईयां और सप्लिमेंट्स के इस्तेमाल के कारण भी शरीर पर नील के निशान पढ़ने लगते हैं वारफेरिन और एस्पिरिन जैसे खून को पतला करने वाले कुछ दवाईयों के कारण खून जमने से रुख जाता है इसके अलावा प्रक्रितिक सप्लिमेंट जैसे जिंको विलोबा, मशली का तेल और लहसुन का अधिक इस्तेमाल भी खून को पतला कर देता है जिसके कारण शरीर पर नील के निशान पढ़ने लग जाते हैं तो दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें सब्सक्राइब करने के लिए स्क्रीड पर आए हमारे चैनल के लोगों पर क्लिक करें धन्यवाद